Hello students, welcome to Global Online. So NTA UGC NET December 2023 examination को qualify करने के लिए टोटल कितने मार्क्स आपको लाने होंगे ये आज इस video में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको बता देना चाहती हूँ कि Paper 1 और Paper 2 दोनों को मिला करके जो आपका टोटल स्कोर होता है 300 में से, उसी से चेक किया जाता है कि आप एग्जाम को qualify कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। सो, इस video में मैं एक Subject-Wise और Category-Wise लिस्ट आपके साथ डिस्कस करूंगी। आप सभी स्टूडेंट्स अपने सब्जेक्ट को ध्यान से देखिएगा एंड एक्सपेक्टेड स्कोर तक Minimum स्कोर करने की पूरी कोशिश कीजिएगा। तो एक चीज और मैं क्लियर कर देना चाहती हूँ कि जो भी एक्सपेक्टेड स्कोर इस video में हम डिस्कस करेंगे ये सारा ही प्रीवियस ईयर के जो भी आपके पेपर्स रहे हैं उन सभी के एनालिसिस के बेस पर ही होगा। रिसेंटली आपने देखा होगा हमारे सामने जून 2023 एग्जामिनेशन हुआ है एंड December 2022 वाला एग्जाम हुआ है जो कि मार्च 2023 में कंडक्ट करवाया गया था। सो रिसेंटली ये दोनों एग्जामिनेशन हुए हैं। सो इनकी लास्ट ईयर के रिजल्ट को आपके साथ आज मैं शेयर करूंगी एंड हम देखेंगे कि अपकमिंग एग्जाम को कैसे एनालाइज करना है। आगे बढ़ने से पहले आपको बता दूं कि एग्जाम qualify करने के लिए मेजर फोकस Paper 1 पर रखिएगा। इस पेपर में आप लोग बहुत आसानी से 80 प्लस स्कोर कर सकते हो। 2 महीने तक बिल्कुल भी इसको मिस नहीं करना है। Paper 2 के साथ साथ इसको पढ़ते रहिए एंड इसके स्मार्ट प्रिपरेशन के लिए कंप्लीट कोर्स हम लेकर आए हैं जिसमें हम आपको डेली लाइव लेक्चर्स के साथ पूरा सिलेबस कवर करवाने की श्योरिटी देते हैं। हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में आपको सेपरेट सेशंस मिल जाएंगे जहां पर पूरा वीक आपके theory sessions and MCQ sessions के साथ कॉन्सेप्ट क्लियर करवाए जाएंगे एंड वीकेंड्स में आपके लिए मॉक टेस्ट लेकर आते हैं जिससे कि आपके सारे कॉन्सेप्ट्स की बहुत अच्छी रिवीजन हो जाती है। फुल सिलेबस नोट्स आपको मिलेंगे, 60 प्लस मॉक टेस्ट अवेलेबल हैं, साथ ही 2000 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन बैंक है जिसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, रिपीटेड क्वेश्चंस और एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस मिलते हैं, वो भी एक्सप्लेनेशन और डिटेल डिस्कशन के साथ। सो गिवन नंबर्स पर आप लोग कांटेक्ट कीजिए एंड इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस देनी है, 3600 रुपीज। फ्री वीडियोस के एक्सेस के लिए ग्लोबल ऑनलाइन ऐप को डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में कोर्स का नाम लिखने के बाद इसका ओवरव्यू देख सकते हो। देन कंटेंट पर क्लिक करते ही फ्री डेमो वीडियोस अवेलेबल हैं। साथ ही यूनिट वाइज फोल्डर्स हैं जहां पर आपको थियोरी लेक्चर्स, एमसीक्यू सेशंस और टेस्ट मिल जाते हैं जो कि एग्जाम को qualify करने के लिए काफी हैं। इसी के साथ आप बढ़ते हैं डिस्कशन पर। तो सबसे पहले आप देख सकते हो यहाँ पर ये जून 2023 एग्जाम जो हुआ था उसकी फाइनल कट ऑफ लिस्ट है। ओके, सो इसमें सब्जेक्ट नंबर 1 आता है इकोनॉमिक्स। एंड इकोनॉमिक्स में यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर आप अनरिजर्व यानी कि जनरल कैटेगरी से हो, ये जो स्कोर है ये JRF के लिए है, ये असिस्टेंट प्रोफेसर यानी कि सिर्फ नेट के लिए जिन्होंने अप्लाई किया है उनके लिए है। सो आउट ऑफ 300 अगर आप लोग 188 के आसपास स्कोर कर लेते हो तो आपका JRF qualify हो जाएगा एंड अगर 170 के आसपास स्कोर कर लेते हो तो नेट क्वालिफाइड हो जाएगा इकोनॉमिक्स जनरल कैटेगरी के लिए। ओके, टोटल 83 स्टूडेंट्स को JRF मिला था एंड 586 स्टूडेंट्स को दिया गया था नेट का सर्टिफिकेट, यानी कि वो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलिजिबल हो गए थे। ओके, सो आप बोलोगे कि मैम ये कैसे हम मान लें, तो ये जून 2023 का शिफ्ट का क्वेश्चन पेपर है, आंसर की है, सॉरी कट ऑफ है, एंड ये है दिसंबर 21 जून 22 की, ठीक है, ये जून 23 और ये जून 22। सो जून 22 में देखो इकोनॉमिक्स अनरिजर्व में 192, तो पहले 192 स्कोर रहा है, उसके बाद 188 हो गया था। तो ओवरऑल अगर हम यही रेंज मानकर चलें तो 160, 186 से लेकर के आप ये मान सकते हो कि लगभग 194 के बीच में ही इकोनॉमिक्स की जनरल कैटेगरी की कट ऑफ रहती है आउट ऑफ 300। ओके, यहाँ पर देख सकते हो 170 है और यहाँ पर 212 है, ये कितना ज्यादा डिफरेंस है। ओके, तो एक रेंज आप लोग पकड़ कर चलिए, स्पेशली जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए मेरा यही सजेशन है, कोई भी सब्जेक्ट हो जनरल कैटेगरी से हो, 190 से लेकर के 210 के बीच में स्कोर करने की पूरी कोशिश कीजिए। 190 से 210 लगभग लगभग इतना स्कोर कर लोगे तो नेट और JRF आप लोग इजीली अचीव कर सकते हो। अब ये कट ऑफ देखनी कैसे है, अपना सब्जेक्ट देखिए, कैटेगरी देखिए और यहाँ पर ये स्कोर देखते रहिए, ठीक है। सो ये इकोनॉमिक्स स्टूडेंट्स के लिए है। इसी के साथ अब जैसे पॉलिटिकल साइंस के बच्चे हैं बहुत से हमारे साथ जुड़े हुए, एक काम कीजिए, अब यहाँ पे देखो बहुत सारे सब्जेक्ट्स हैं, सबको शेयर कर पाना तो पॉसिबल नहीं है, तो आप क्या कीजिए अपने सब्जेक्ट का नाम, जैसे ये पॉलिटिकल साइंस है, एंड अपनी कैटेगरी जो अनरिजर्व्ड है, ईडब्ल्यूएस है, जो भी कैटेगरी और जो भी सब्जेक्ट आपका है वो बस कमेंट करके बता दीजिए, मैं आपके साथ स्कोर शेयर कर दूंगी, ठीक है। इतनी हेल्प मैं आपकी कर सकती हूँ अगर आपको जल्दी चाहिए, ठीक है। सो यहाँ पर देख लेते हैं कि पॉलिटिकल साइंस का क्या है, इनके परसेंटाइल है, कुछ सब्जेक्ट्स की परसेंटेज परसेंटाइल में रिजल्ट दिया जाता है और कुछ सब्जेक्ट्स का मार्क्स में, जैसे पॉलिटिकल साइंस अनरिजर्व 99.67 परसेंटाइल और फॉर JRF और for NET this is 97.65 percentile. So अगर अभी भी अब कंफ्यूजन यहाँ पर एक और है कि परसेंटाइल में रिजल्ट दिया है तो उसको हम मार्क्स में कैसे कन्वर्ट करें। अगर आपको ये नहीं आता और आप पॉलिटिकल साइंस या मैनेजमेंट या कॉमर्स ऐसे सब्जेक्ट से हो जहाँ पर परसेंटाइल में रिजल्ट आता है, तो बस मुझे ये भी बता दीजिए, मैं आप लोगों को कन्वर्ट करके ही यहाँ पर मार्क्स फिर शेयर कर दूंगी, ठीक है। सो, कुछ नहीं है, ओवरऑल चीजें अगर हम लोग देखें बहुत इजी है। जैसे फिलोसफी अनरिजर्व के लिए 218 for JRF and 198 for NET. SC ST की बात करते हैं, सो यहाँ पर 200 for JRF and 178 for NET. Okay, so इस तरीके से आप लोग देख लीजिए, जैसे कि जो भी आपका सब्जेक्ट है डायरेक्टली आपको क्या करना है, इसको सर्च करना है। जैसे अगर मैं कंप्यूटर साइंस देखना चाहती हूँ, सो कंप्यूटर साइंस की कट ऑफ के लिए देखिए यहाँ पे मैंने कंप्यूटर साइंस लिखा, डायरेक्टली मैं कोड 87 पे पहुंच गई, पेज नंबर 39 पे पहुंच गई डायरेक्टली। सो अनरिजर्व के 174 है और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए 156 है। अब यहाँ पर बच्चों को, शायद आप में से भी काफी स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जिनको कंफ्यूजन होगा कि नोटिफिकेशन में तो लिखा है 40% चाहिए एग्जाम qualify करने के लिए, तो ये तो किसी भी एंगल से 300 का 40% नहीं लग रहा, तो ऐसा क्यों है? तो देखो आपको बता देती हूँ कि 40% जो है ये एक बेसिक पासिंग क्राइटेरिया है कि मिनिमम आपको इतना चाहिए ही चाहिए। बाकी जो आपका सिलेक्शन होता है वो पूरा का पूरा कट ऑफ के बेसिस पर ही होता है। तो कट ऑफ कैसे निकाली जाती है? कट ऑफ निकालने के लिए जो भी टोटल स्टूडेंट्स होते हैं जिन्होंने एग्जामिनेशन दिया है उसका टॉप 6% निकाला जाता है और उन टॉप 6% स्टूडेंट्स को qualify किया जाता है। तो इसमें सिंपल सी बात है कि 40% का मेजरली कोई भी लॉजिक नहीं है। Okay, so I hope students ये चीजें आप समझ गए हो, अच्छे से तैयारी कीजिए, Paper 1 पर मेजर फोकस रखिए, right. So thank you so much for watching this discussion. कोई भी क्वेरीज हैं, कोई भी डाउट्स हैं तो बेझिझक मुझसे पूछ सकते हो। Thank you so much.